हो गया। हेलो बच्चों, नमस्कार, गुड आफ्टरनून, स्वागत है आप सभी का Rojgar with Ankit channel पर। तो क्या हाल है सभी के, एक बार जुड़ेंगे। और आज का जो टॉपिक है बच्चे, समय कार्य हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है और उसी का ही एक पार्ट है। वैसे तो ये मान लो उसी का ही एक बच्चा है और जिसको अलग चैप्टर नाम दे दिया है। बच्चा बड़ा हो गया है भैया, शादी हो गई है। जब बड़ा हो जाते हैं, शादी हो जाती है, कुछ दिन हो जाते हैं तो न्यारा होना पड़ता है। तो न्यारा हो गया और उसका नाम धर दिया पाइप टंकी। ठीक है, तो पाइप टंकी है। वैसे भाई जब इसका पिताजी को हमने पढ़ लिया समय कार्य को, तो पाइप टंकी में क्या है, सेम वही प्रोसेस, वही तरीके, वही काम, वही टोटल काम निकालना है, वही एफिशिएंसी क्षमता निकालनी है, सारा काम वही करना है। सवाल की लैंग्वेज थोड़ी सी चेंज होगी बस। और इसमें एक नया कॉन्सेप्ट जुड़ेगा, कौन सा? खाली करने वाला पाइप। इसमें भरने वाले पाइप भी जुड़ेंगे, खाली करने वाले पाइप भी जुड़ेंगे। तो बड़े प्यार से सवालों को मैं कर रहा हूं, ये मान के चलना कि ये पाइप टंकी के सवाल नहीं, हम समय और कार्य, टाइम एंड वर्क का ही सवाल कर रहे हैं। ठीक है, तो आप ये सोच के करोगे ना तो आपको लगेगा ही नहीं कि कोई नया चैप्टर है। हालांकि ये नया चैप्टर है, इसमें से एक सवाल बनने के चांस होते हैं। तो चलिए करें शुरुआत। गुड आफ्टरनून, नमस्कार, जय हिंद, क्या हाल है सभी के? प्रणाम भैया, प्रणाम, हर जगह से प्रणाम। कैसे हो? बढ़िया। टेंशन मत लो यार, स्माइल करते रहा करो, मैथ ऐसे जाएगा बिल्कुल मजेदार। आपको लगेगा ही नहीं कि यार मैथ भी आपको अब तक, अब मैथ जिस बच्चे को लगता था कि यार मैथ मेरे लिए चैलेंजिंग है, इस बैच को खत्म होने के बाद उसको 1% भी ये नहीं लगेगा कि मैथ नाम की भी कोई चीज़ होती है। उसको तो एक मान लेंगे कि यार इसमें तो मेरे पूरे में से पूरे हैं। बच्चे आप लोगों के साथ एक प्रॉब्लम है जो मैं अक्सर कमेंट में पढ़ता हूँ। क्या है, जब वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट में देखता हूँ, बच्चे कहते हैं कि सर हम आप क्लास में कराते हो, चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आती है, कि एक सवाल हमें बहुत अच्छे से क्लियर होता है, लेकिन उसके बाद जब हम खुद उस सवाल को उठाकर बैठते हैं या फिर बुक से सवाल उठाते हैं तो वो सवाल हमें नया लगता है और उस सवाल में हमें ऐसा, मतलब हमें ये नहीं लगता कि इसको शुरुआत कैसे करें, है ना। और फिर जैसे ही सॉल्यूशन पीछे देखा या थोड़ा सा तरीका देखा, समझ में आ जाता है तुरंत। ये प्रॉब्लम जो है ना बच्चे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये होता क्या है, जब कोई चीज़ हम नहीं सीखते हैं ना तो उसको उसमें उस प्रकार से ढलने में टाइम लगता है। मैथ मांगता है प्रैक्टिस। आपको अगर किसी चैप्टर में लगे कि हमसे सवाल नहीं बन पा रहे, तो जो सवाल मैं करा रहा हूँ ना उसको 2-2 3-3 बार करो, जिस टाइम तक आपके अंदर कॉन्फिडेंस ना आ जाए। एक बार कॉन्फिडेंस आ गया, सवाल अपने आप होते चले जाएंगे। ऐसा नहीं है कि पहली बार जब मैं भी पढ़ने बैठा था मुझे लग रहा था कि यार सारे सवाल होते जा रहे, नहीं, मुझे भी आपकी जैसी प्रॉब्लम होती थी। वही जो समस्या आपको हो रही है कि सवाल को देख के लगता था कि इसकी शुरुआत कैसे करनी है, पता ही नहीं कैसे करें, आसान सवाल में भी लगता था। तो वो चीज़ प्रैक्टिस से आएगी। आप टाइम दो, समय दो टाइम को, जितना टाइम उसको देते हो, किसको, जीएस को, उसके नाम पर तो वहीं पहुंच जाते हो सीधे। जितना टाइम जीएस को देते हो उतना ही टाइम आप मैथ को भी दो, तो चीजें आपकी क्लियर होंगी। ओके, तो चलिए पहले क्वेश्चन के साथ क्लास की शुरुआत करते हैं। और पहला सवाल आपके सामने ये रहा, पढ़ेंगे जल्दी से बच्चे।
इसमें ना खाली करने वाला पाइप भी जुड़ेगा, उसके बारे में मैं बताऊंगा जब उसके वो क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो चलिए, सवाल कहता है दो नलियां P और Q एक टंकी को 20 मिनट में भर सकती है, उसी को P अकेला 30 मिनट में भर सकती है, तो बताइए Q कितने समय में भरेगी। यार ये वही टाइम एंड वर्क, समय कार्य को तो सवाल है कि P और Q मिलकर किसी काम को 20 मिनट में कर रहे हैं, P अकेला उसे 30 मिनट में कर रहा है, तो Q कितने समय में करेगा? नहीं आ रही फील वही सवालों की, सेम वही सवाल है। उसने कहा दो नलियां P और Q, बच्चे अगर ये दोनों मिल जाएं तो P और Q कितने मिनट में भर रही है? 20 मिनट में। और सवाल कह रहा है कि अकेली P कितने मिनट में भर रही है? 30 मिनट में। यार मेरा सवाल वही जो पिछले 4-5 दिन से आपसे पूछता आ रहा हूं हर सवाल में कि 20 और 30 का एलसीएम होगा 60, ये 60 आपका टोटल वर्क हो गया, कुल कार्य हो गया। लेकिन जब हम पाइप टंकी पढ़ रहे हैं तो पाइप टंकी में टोटल वर्क का मतलब मान लो किसी टंकी की क्षमता, यानी कि 60 यूनिट का मान है कि उस टंकी की क्षमता है 60 यूनिट। ये मान के चलो सिंपल लैंग्वेज में कि 60 लीटर उसमें पानी भर सकते हैं, ना 60 लीटर से ज्यादा ना 60 लीटर से कम, एग्जैक्ट 60 लीटर पानी वो उसमें भरा जाएगा टंकी में। उसकी कैपेसिटी कितनी है? उसकी कैपेसिटी है 60 लीटर की। अब इनकी क्षमता निकालो, एफिशिएंसी निकालो, 60/20 3 और 60/30 2। बच्चे 3 और 2 क्या है? ये क्षमता है PQ की एक साथ और P की 2 अकेले में। अब मैं आपसे कहता हूं Q की क्षमता कितनी है। आप कहोगे सर P की जो एफिशिएंसी है वो 2 यूनिट है और दोनों की मिलाकर 3 है, तो मेरे भाई सैनिक भाई Q की क्षमता कितनी है? Q की क्षमता है 1 यूनिट। और क्षमता का मतलब क्या होगा? क्षमता का मतलब होता है कि प्रति घंटे, प्रति मिनट, मिनट की बात हो रही है ना, तो प्रति मिनट जो P है वो 2 लीटर पानी भर सकता है। एक मिनट में जो P pipe है वो 2 लीटर पानी भर सकता है और जो Q pipe है वो एक मिनट में 1 लीटर पानी भर सकता है टंकी में। इतना उसने बोला। उसने कहा Q अकेला कितने दिन में भरेगा, कितनी देर में? तो भाई Q अकेला 60 लीटर की टंकी है, 60 यूनिट काम है, Q की क्षमता 1 है, तो आंसर आ जाएगा 60 मिनट। कितना आएगा मेरे प्यारे बच्चे, कितना आएगा? 60 मिनट। बिल्कुल सही जवाब आपका answer option number 2। Next question पर चलते हैं और इस सवाल का आंसर कौन सा सैनिक मुझे सबसे पहले देगा, कौन सी बटालियन का सैनिक देगा, जल्दी से बता दो।
60 बिल्कुल सही जवाब है। सवाल ने कहा नल ए एक टैंक को 6 घंटे में भर सकता है, ओके, जबकि नल बी इसी टैंक को 10 घंटे में खाली कर सकता है। देखो खाली करने वाला पाइप भी जुड़ गया, बहुत छोटा सा डिफरेंस होता है भरने वाले में और खाली करने वाले में, भरने वाले में और खाली करने वाले में। बच्चे याद रखना, जो भरने वाला पाइप होगा ना, जो भरने वाला पाइप होगा उसको रखना है प्लस में, और जो खाली रखने वाला पाइप होगा, जो खाली रखने वाला पाइप होगा उसको लेंगे माइनस में। उसकी क्षमता को किस में लेंगे? एफिशिएंसी को लेंगे माइनस में। याद रखना इस बात को, ये इनकी क्षमता है, एफिशिएंसी को, एफिशिएंसी का साइन है कि भरने वाले पाइप को प्लस में रखेंगे और खाली करने वाले पाइप को किसमें? नेगेटिव में रखना है, क्योंकि वो पानी निकाल रहा है, है ना। तो सवाल को देखेंगे, उसने कहा नल ए एक टैंक को 6 घंटे में भर सकता है, तो नल ए तो भरने वाला टैंक है भाई, ये कितने 6 घंटे में भर रहा है, और नल बी जो है ना ये टैंक को 10 घंटे में खाली कर रहा है। 10 घंटे में, यानी कि उस भरे हुए टैंक को 10 घंटे में खाली कर देगा ये, अगर वो अकेला खुला रहे तो। तो भाई इसको माइनस का 10 लिखो, क्योंकि ये खाली करने वाला पाइप है। मैंने आपसे कहा ये खाली करने वाला है तो इसकी नेगेटिव में इसकी एफिशिएंसी रखेंगे। कितना एलसीएम आ गया? 30। एलसीएम कितना आ गया? 30। 30 बटे 6 5 और 30 बटे 10 माइनस का 3। ये माइनस का 3 बहुत बड़ी चीज को आपको समझा के जाएगा, बहुत बड़े कॉन्सेप्ट को समझा के जाएगा। कैसे, मैं आपको अलग से समझाता हूं, हर सवाल में नहीं, इसी में ही। भाई ये टैंक है 30 लीटर का, ये टैंक है 30 लीटर का, ये टैंक है 30 लीटर का। सवाल कह रहा है कि यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा। सामने देखो, पेन कॉपी को साइड में रखो, सामने देखो। अगर दोनों नल एक साथ खोल दूं, सामने देखना बच्चे, अगर दोनों नल खोल दूं तो ये 5 यूनिट इसकी क्षमता है, यानी कि ये भरने वाला पाइप 5 लीटर प्रति घंटे भरेगा। एक घंटे में कितना पानी भरेगा इसमें? 5 लीटर पानी भरेगा। और ये तो 5 लीटर भरेगा, और ये साथ के साथ खाली करने वाला पाइप है तो भाई ये 3 लीटर खाली कर देगा, 3 लीटर खाली कर देगा उसी घंटे में। मेरा सवाल आपसे है, एक पाइप एक घंटे में 5 लीटर भर रहा है और उसी घंटे में एक नीचे वाला पाइप 3 लीटर निकाल रहा है। बच्चे मेरा सवाल आपसे है, वास्तव में एक घंटे में कितना पानी भरा गया?
आप मुझे बताओ वास्तव में एक घंटे में कितना पानी भरा गया? मेरा आपसे यही सवाल है कि एक घंटे में इसने 5 लीटर पानी भरा, उसी घंटे में इसने 3 लीटर निकाल दिया। मेरा आपसे सवाल है कि उस एक घंटे में वास्तव में पानी भरा कितना गया? तो आप कहेंगे सर 5 लीटर भरा, 3 लीटर निकल गया, तो वास्तव में तो टंकी में 2 ही लीटर पानी बचा। ये है कॉन्सेप्ट खाली करने वाले पाइप का, कि जब दोनों पाइप खुलेंगे ना तो भाई क्षमता कितनी होगी, ये 5 लीटर भरेगा और उसी घंटे में ये 3 लीटर निकाल देगा, तो वास्तव में तो 2 लीटर भरा जाएगा, वास्तव में 2 लीटर भरा जाएगा एक घंटे में पानी। तो जब दोनों खुलेंगे तो 30 लीटर की टंकी को भरने में 2 की क्षमता है भाई, ए प्लस बी दोनों जुड़े हैं तो बटे 2 कर देंगे, आंसर कितना आएगा 15 घंटे। कितना आंसर आएगा बच्चे? 15 घंटे। बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। इतना याद रखना है, जो खाली करने वाला पाइप है उसको बड़े सोच समझ के करना है, क्योंकि उसकी जो एफिशिएंसी होती है, उसकी जो क्षमता होती है ना, वो माइनस में होती है, वो माइनस में होती है, उसको बड़े सोच समझ के करना है। अगला सवाल देखते हैं। ये रहा सवाल, पढ़ेंगे आराम से, कोशिश करेंगे सवाल को करने की, फिर मैं हूं ना, क्यों टेंशन लेते हो, करो। आपको कैसे पता चलता है कि सर मैं सामने नहीं देख रहा हूं? बेटा मुझे तो ये भी पता है कि क्या कर रहे हो, अगर सामने नहीं देख रहे हो तो बता दूं। चलो, उसने कहा pipe ए और बी एक खाली टैंक को 6 घंटे और 8 घंटे में भर सकते हैं, जबकि पाइप सी भरे टैंक को 10 घंटे में खाली कर सकता है। यदि तीनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक कितने समय में भर जाएगा? बताओ यार, बड़ा प्यारा सा सवाल है, आसान है। पहले तो दो ही पाइप थे, पहले तो दो ही पाइप थे, ए और बी। ए भरने वाला था, बी खाली करने वाला था। इस बार तो दो पाइप भरने वाले हैं और एक पाइप खाली करने वाला है। तो वही चीज है, वही चीज है, वही चीज है कि पाइप ए और पाइप बी है बच्चे, पाइप ए और पाइप बी है, एक पाइप सी है। अब पाइप ए और बी 6 घंटे और 8 घंटे में भर सकते हैं भाई, ये 6 घंटे में, ये 8 घंटे में, ये भरने वाले पाइप हैं। लेकिन जो पाइप सी है ना, वो 10 घंटे में खाली करेगा, यानी कि पाइप सी खाली करने वाला पाइप है। कौन सा? खाली करने वाला पाइप है। तो ऊपर माइनस का साइन लगा दो ताकि आपको पता रहे कि ये खाली करने वाला है, और ये 10 घंटे में खाली कर देता है। भाई एलसीएम बता दो जल्दी से कितना होगा। ये 8 और 6 का एलसीएम होता है 24, और 24 धाम 24 पंजे 120, 120 एलसीएम होगा कि नहीं? हाँ जी सर बिल्कुल सही बात है। एलसीएम 120 है तो 6 दूनी 12, 20 क्षमता इसकी आ गई। 120 बटे 8, 8 एकम 8, 15 अट्ठे 120, 120 बटे 10 12। और ये क्षमता माइनस में है क्योंकि सी पाइप खाली करने वाला है। सवाल ने कहा अगर तीनों पाइपों को मैं एक साथ खोल दूं, बच्चे याद रखना जब तीनों पाइप एक साथ खोले जाएंगे ना तो ये तो एक घंटे में 20 लीटर भरेगा, उसी घंटे में ये 15 लीटर टंकी में भरेगा, लेकिन साथ के साथ ये 12 लीटर खाली भी होगा, 12 लीटर खाली भी होगा। तो माइनस का 12 कर दो, क्षमता माइनस एक घंटे की। भाई क्षमता का मतलब क्या होता है? एक घंटे में उन्होंने कितना काम किया, एक घंटे का किया गया काम, अगर घंटों की बात हो रही है तो इसने तो एक घंटे में 20 लीटर भरा, इसने एक घंटे में 15 लीटर भरा, लेकिन सी भाई साहब तो खाली करने वाले पाइप है, ये तो एक घंटे में 12 लीटर बाहर निकाल देंगे, तो वो एक घंटे में 12 लीटर बाहर भी तो निकलवाओ उससे। तो वास्तव में कितना भरा गया? आप कहेंगे सर 35 माइनस 12, यानी कि वास्तव में तो 23 यूनिट भरा गया है एक घंटे में, है ना। इनकी क्षमता किसकी, A plus B plus C की। उसने कहा तीनों खोल दिया कितना समय लगेगा? बच्चे 120 यूनिट की टंकी है और 23 क्षमता है, तो कितना होगा? 23 पंजे 115, 5 बटे 23। आंसर कितना होगा? 5 सही 5 बटे 23। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही जवाब है। कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला सवाल आपके सामने ये रहा, बताएंगे जल्दी से। सवाल का धीरे धीरे लेवल बढ़ जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कि लेवल अप हो गया है, क्योंकि आपने टाइम एंड वर्क में कॉन्सेप्ट इतने गजब तरीके से मजबूत कर लिए हैं ना आपने, कि आपको पता ही नहीं कि टाइम एंड वर्क का कैसा भी सवाल आ जाए आप कर जाओगे। बशर्ते बच्चे जिसको भी दिक्कत हो रही है वो क्लास को दोबारा देख ले, जिस क्लास में दिक्कत हो रही है, है ना। तो जल्दी से बताओ सवाल क्या कहता है। सवाल ने कहा कि पाइप ए बी सी एक टैंक को मिलकर 12 घंटे में भर सकते हैं। तीनों पाइपों को एक साथ 4 घंटे के लिए खोला जाता है, फिर पाइप सी को बंद कर दिया जाता है। ए और बी मिलकर शेष भाग को भरने में 10 घंटे लगते हैं, तो पाइप सी अकेला 2/3 भाग को कितने समय में भर देगा? बहुत अच्छा सवाल है, बहुत ही अच्छा सवाल है। मैं समझाऊंगा आपको, क्योंकि आपको लगेगा कि यार इसमें क्या करें। आप मुझे एक सिंपल सी बात बताना, सवाल को फिर से पढ़ो, एक बार फिर से पढ़ो। उसने कहा पाइप ए बी और सी मिलकर 12 घंटे में भर सकते हैं, यानी कि अगर वो तीनों पाइप लग जाएं भरने में तो वो 12 घंटे में उस टंकी को पूरा का पूरा ऊपर तक भर देंगे, ऐसा उसने कहा।
फिर आगे कहता है कि तीनों पाइपों को एक साथ 4 घंटे के लिए खोला गया, यानी कि वो भर तो 12 घंटे में सकते थे, लेकिन उन्हें केवल 4 घंटे के लिए खोला गया और फिर कर दिया बंद सी को, फिर सी को बंद कर दिया और फिर जो बचा हुआ टैंक था वो ए और बी ने भरा। भाई जरूरी सी बात है, सी को बंद कर दिया 4 घंटे बाद तो ए और बी ही भरेंगे। अब ए और बी मिलकर शेष टैंक को भरने में 10 घंटे लगते हैं। मेरा आपसे सवाल है कि ए बी सी 12 घंटे में भर सकते थे, ये आप अच्छी तरह जान गए हो। 4 घंटे बाद सी को बंद कर दिया। बच्चे मेरा सवाल है, अगर सी को बंद ना करते तो ए बी सी मिलकर अगले कितने घंटों में टैंक को भर देते? अगले 4 घंटे के बाद अगर मैं सी को बंद ना करता तो ए बी और सी मिलकर अगले कितने घंटों में उस टैंक को भर देते? जो सवाल मैं आपसे पूछता हूं ना कि मेरा सवाल है, मेरा सवाल है, बच्चे इस पे गौर किया करो। यही सवाल है जो आपके दिमाग में कभी सवाल ही नहीं आने देंगे। ये आप ही के दिमाग के सवाल है जो मैं बोलता हूं कि मेरा सवाल है, मेरा सवाल है, ये आप ही के दिमाग के सवाल होते हैं। मैं एक स्टूडेंट की तरह सोचकर सवाल करता हूं आपसे कि मुझे एक बात बताओ कि अगर वो तीनों मिलकर 12 घंटे में टैंक भर सकते हैं तो मेरा सवाल है कि 4 घंटे बाद अगर मैं सी को बंद ना करता तो एबीसी मिलकर अगले 8 घंटे में उस टैंक को भर देते। यानी कि अगर मैं सी को बंद ना करता तो एबीसी का कितने घंटे का काम है? 8 घंटे का। अब कर दिया सी को बंद, बचे कौन कौन? ए और बी। तो जो काम ए बी सी 8 घंटे में करते वो काम ए और बी ने मिलकर कितने घंटे में किया है? 10 घंटे में। ये 10 घंटे में काम ए और बी ने मिलकर किया है, तो बराबर ए प्लस बी और गुणा 10। बच्चे ये काम जो है 10 घंटे में इन दोनों ने मिलकर किया है, ये वही तो काम है भाई जो ए बी सी 8 घंटे में करते। अब सी गया तो ए बी को ज्यादा टाइम लगेगा, 10 घंटे है। यहां से अनुपात निकालो, किस किस का निकालोगे? ए बी का एक साथ और सी का अलग, सी का अलग क्योंकि यहां पर सी ही गायब है। तो 2 चौके 8 और 2 पंजे 10, गुणा करेंगे तो 4a plus 4b plus 4c बराबर 5a plus 5b, है ना। तो भाई ए बी को उधर ले जाओ तो 4c बराबर 5a minus 4a, ए बचेगा, 5b minus 4b, B बचेगा। तो बच्चे यहां से अगर मैं आपसे पूछूं कि a plus B अनुपात c का क्षमता का अनुपात, तो ए बी के सामने 4 है और c के सामने 1 है, तो ये इनकी क्षमता का रेशियो आ गया कि ए और बी की मिलकर एफिशिएंसी है 4 यूनिट और सी की अकेले की एफिशिएंसी है 1 यूनिट। सी की अकेले की एफिशिएंसी 1 यूनिट। अब पहली लाइन को पढ़ो, आपका काम है टोटल काम निकालने का कि कुल कार्य कितना हुआ है, टोटल वर्क कितना हुआ है। तो आप कहेंगे कि सर ABC एक टैंक को मिलकर 12 घंटे में भर सकते हैं, तो टोटल काम अगर निकालना है तो ABC की क्षमता कितनी हो गई, ABC की क्षमता कितनी हो गई, 4 और 1 5, और वो उसे 12 घंटे में भर सकते हैं। तो मेरे सैनिक भाई टोटल काम हो गया 60 यूनिट, टोटल काम हो गया 60 यूनिट। सवाल ने कहा सी अकेला 2/3 भाग कितनी देर में भरेगा, तो इस 60 का 2/3 भाग कितना हो गया भाई, इस 60 का 2/3 भाग हो गया 40 यूनिट, और ये 40 यूनिट भरना किसको है, सी को। सी की क्षमता 1 है, तो 40 घंटे, कितने घंटे में भरेगा, 40 घंटे में। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब आपका होगा। ठीक है, गुड, सभी का आ गया। ओके, चलते हैं अगले सवाल की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जल्दी से पढ़ेंगे और मुझे इसका आंसर बड़ी स्पीड से बताएंगे, बड़ी स्पीड से बताएंगे। पाइप पी और क्यू एक टैंक को 18 और 27 मिनट, आपको लग रहा होगा सर ये तो टाइम एंड वर्क जैसे ही सवाल है। हाँ भाई वैसे ही सवाल है, ये उसी का ही पार्ट है, टाइम एंड वर्क का ही पार्ट है ये, और कुछ भी नहीं है। तो सवाल ने कहा पाइप पी और क्यू एक टैंक को 18 मिनट और 27 मिनट में भर सकते हैं, जबकि पाइप are पूरे टैंक को 54 मिनट में खाली कर सकता है। पाइप पी और क्यू को 6 मिनट के लिए एक साथ खोला गया, फिर बंद कर दिया गया, दोनों को बंद कर दिया पी और क्यू को, और फिर खोला पाइप are खाली करने वाला। तो पाइप are अकेला उस टैंक को कितने मिनट में खाली कर देगा? पता नहीं यार, ये जब भरना ही है टैंक तो खाली क्यों करा रहे हैं, और जब तुम्हें पता है कि खाली करने वाला पाइप भी लग रहा है तो उसको बंद क्यों नहीं कर देते? आप लोगों को और हम लोगों को परेशान करने वाले काम है ये, और कुछ भी नहीं है। अब है तो भाई करना पड़ेगा। अरे पता है यार खाली कर रहा है टाइम तो मतलब बंद कर दो भाई, उसको सील कर दो यार, क्यों खामा खा परेशान कर रहे हो बच्चों को कि खाली पहले भरा गया फिर वो बंद कर दिया फिर खाली करने वाला। ये कहीं काम आएंगे बताओ? हमारे दिमाग में अक्सर कभी ये आपसे कोई पूछता है कि यार जो तुम इतना पढ़ते हो मैथ जीएस रीजनिंग, ये कभी काम आता है जब हम ज्वाइन कर लेते हैं? कभी नहीं आता बच्चे। लेकिन इसका एक बहुत बड़ा मकसद होता है चीज़ों का, एक तो कंपटीशन और एक मानसिक बुद्धि वाला बच्चा चाहिए जिसकी बुद्धि बहुत उनके हिसाब से, उनके पैरामीटर के हिसाब से अच्छी हो, उसको वो सेलेक्ट करते हैं, है ना, उसको वो सेलेक्ट करते हैं। तो बहुत सारे पैरामीटर्स हैं एग्जाम कराने के भी। तो पी और क्यू एक टैंक को 18 और 27 मिनट में भर सकते हैं। भाई पी भर सकता है 18 मिनट में और Q भर सकता है 27 मिनट में, लेकिन जो R है ना वो खाली करने वाला पाइप है और वो 54 मिनट में, 54 मिनट में खाली कर देगा। कितने में? 54 मिनट में बच्चे वो खाली करने वाला पाइप है और ये 54 मिनट में खाली कर देगा। मेरा सवाल आपसे कि इनका एलसीएम कितना है? 18, 27 और 54 का एलसीएम कितना? अभी तक मुझे दिखा नहीं है एलसीएम। 18, 27 और 54 का ये क्या कह रहा है बच्चा, इसको दिखाओ भाई, क्या दिखाना, क्या कह रहा है ये बच्चा, दिखाना क्या कह रहा है? सर जी क्या यूपी पुलिस कांस्टेबल में 8 पास पे ड्राइवर और कुक की पोस्ट आता? क्या आता? समझा नहीं मैं आता को, क्या बोल रहा है भाई, मैं समझ नहीं पा रहा हूं तुम्हारा मैसेज। आप कमेंट में डाल देना जब वीडियो खत्म हो जाए, टीम रिप्लाई कर देगी। बताओ जल्दी से नीचे आ जाए कमेंट। एलसीएम कितना है? एलसीएम बताइए मुझे, 18, 27 और 54 का एलसीएम कितना है? 18, 27 और 54 का एलसीएम कितना है? तो आप कहेंगे सर इनका एलसीएम है 108, 54 दूनी 108, 27 चौके 108, 18 छिक्के 108। और ये दो माइनस का है क्योंकि ये खाली करने वाला पाइप है, है ना भाई, ये खाली करने वाला पाइप है। अब सवाल को पढ़ते हैं, सवाल ने कहा क्या? सवाल ने कहा कि पाइप P और Q को 6 मिनट के लिए एक साथ खोला गया। P और Q को 6 मिनट के लिए खोला गया, P और Q को 6 मिनट के लिए खोला गया। मेरे सैनिक भाई मुझे बता दो, जब P और Q को 6 मिनट के लिए खोला गया तो 6 मिनट में उन्होंने कितना पानी भर दिया? तो आप कहेंगे सर इनकी जो क्षमता है ना वो 6 और 4 10 यूनिट है, और 6 मिनट में कितना भर देंगे सर? ये 60 यूनिट भर देंगे। 60 यूनिट ही भर पाए वो 6 मिनट में। अब हुआ क्या कि भैया बंद कर दिया दोनों पाइप को। अब 60 लीटर पानी भरा टंकी में और P को भी बंद कर दिया और Q को भी बंद कर दिया। अब तो खाली होगा, क्या टंकी भरेगी अब? नहीं, टंकी भरेगी नहीं, टंकी अब खाली होगी, क्योंकि 6 मिनट में इन दोनों ने मिलकर 60 यूनिट भर दिया। तो अब जो लगेगा कौन? अब आर लगेगा और 60 लीटर पानी को खाली करना शुरू कर देगा 2 के रेट से। तो भैया कितने मिनट में खाली कर देगा सर? ये इसे 30 मिनट में खाली कर देगा। कितने मिनट में? 30 मिनट में इसे खाली कर देगा। बात समझ में आई कि जो 6 मिनट में ए और बी ने मिलकर पानी भरा कितना? 30 लीटर, फिर उनको बंद कर दिया दोनों को, फिर स्टार्ट किया हमने आर जो कि खाली करने वाला है, तो वो उसे खाली करेगा कितने में? 30, 60/2, 30 मिनट में। एक मेरा शेर, मेरा सैनिक भाई कह रहा है कि सर एलसीएम जो है ना वो 54 आएगा। क्या 54 भैया? 18, अच्छा 27 दूनी 54, ठीक है ठीक है ठीक है, 54 ले लो यार, मैं तो 54 ही कर रहा था, तुम लोगों ने गड़बड़ करवाई है। कितना आएगा? 54 ले लो भैया, 54 एकम 54, 18 27 दूनी 54, 18 तिया 54, 54 से कर लो यार जब तुम कह रहे हो तो। भाई 3 और 2 5, 6 में कितना भर देंगे? 30। बात तो वही है, बात तो वही है, 30 लीटर भरा, इसको ये खाली करने लगेगा, बटे 1 से तो 30 मिनट में खाली कर देगा। बात वही है, कोई फर्क नहीं पड़ता। वो डबल हो गया, डबल से डिवाइड हो जाएगा भाई, डबल हो गया डबल से डिवाइड हो जाएगा, कोई फर्क पड़ता नहीं। लेकिन कोई बात नहीं, जब एलसीएम है जो बात है उसको ठीक है, मैं मान लेता हूं 54 ही आएगा, तब भी आंसर आपका 30 ही आना है। ठीक है, नेक्स्ट पे आ जाओ जल्दी से। मैं तो 54 कर रहा था, तुम लोगों ने कहा ना गुरुजी गलत करो फिर बाद में सही करना जब हम कहें तो। अब तुम क्रेडिट लेना चाहते हो तो ले लो भैया, पीछे हट जाएंगे हम तो। बताओ जल्दी से आंसर क्या होगा। उसने कहा दो पाइप ए और बी एक टंकी को 18 और 24 मिनट में भर सकते हैं, भर सकते हैं। यदि दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए और टैंक 12 मिनट में पूरी तरह से भरने के लिए पाइप बी को कितने समय बाद बंद करना होगा? ये बड़ा कॉन्सेप्चुअल सवाल है। सवाल दिखने में आपको छोटा लगेगा, आपको दिखने में छोटा लगेगा, लेकिन ये बड़ा कॉन्सेप्चुअल सवाल है। देखना मजा आएगा सवाल में। जो मैं क्वेश्चन करूंगा ना आपसे, वो आपके दिमाग का सवाल होगा और उसे मैं बोलूंगा और आपको मजा आएगा उसका आंसर देने में भी। मुझे एक बात बताओ, पाइप ए और बी टंकी को 18-24 मिनट में भर सकते हैं, तो पाइप ए और बी भाई ये 18 मिनट में भर सकता है, ये 24 मिनट में भर सकता है। एलसीएम बता दो जल्दी से कितना होगा, कितना होगा? 72, 72 एलसीएम होगा। तो 18 चौक 72, 24 3 72, ये इनकी क्षमता आ गई 4 और 3। यहां तक तो सभी कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है किसी को। सवाल ने कहा यदि दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक को 12 मिनट में पूरी तरह भरने में, पूरी तरह 12 मिनट में भरने में पाइप बी को कितने समय बाद बंद करना पड़ा होगा? मेरे दो सवाल हैं आपसे और ये सवाल मैं बताऊं क्रिस्टल क्लियर आपको। सवाल कह रहा है कि टैंक को ना 12 मिनट में पूरी तरह भरना है, पूरी तरह 12 मिनट में, तो पाइप बी को कितने मिनट बाद बंद किया होगा? मेरा सवाल आपसे है, बंद कौन सा पाइप हुआ है बीच में, बंद कौन सा पाइप हुआ है बीच में? तो आप कहेंगे सर बंद तो पाइप बी हुआ है, कहीं बीच में हुआ होगा, हमें नहीं पता कितने मिनट बाद हुआ है, पाइप बी बंद हुआ है। जी सर। मेरा फिर अगला सवाल आपसे है, पूरे शुरू से लेकर लास्ट तक कौन सा पाइप कंटिन्यूअस चलता रहा होगा? बताओ मुझे भाई। पाइप ए और बी ने भरना शुरू किया, कहीं रास्ते बीच में बी को बंद किया होगा, लेकिन ए ऐसा पाइप है जो शुरुआत से लेकर लास्ट तक चलता रहा होगा। तो अगर मैं ए का काम निकाल लूं, अगर मैं ए का काम निकाल लूं, भाई टोटल टैंक तो 12 मिनट में भरा गया है, टोटल टैंक तो 12 मिनट में भरा गया है, इसका मतलब पाइप ए पूरे 12 मिनट चला होगा। बात समझ में आ रही है ये वाली? सोचो इस बारे में, टाइम देता हूं सोचने का, 5 सेकंड का। बताओ, पाइप बी को कहीं रास्ते बीच में बंद कर दिया, शुरू से लेकर लास्ट तक पाइप ए चला होगा, बी से मतलब नहीं है, जो पूरे टाइम चला वो पाइप ए है, और 12 मिनट में टैंक भरा, मतलब बच्चे 12 मिनट तक पाइप ए चला होगा। तो पाइप ए का 12 मिनट का काम निकाल दो, पाइप ए का 12 मिनट का कितना काम है, 12 मिनट का, तो आप कहेंगे सर 4 यूनिट 1 मिनट में, तो 12 यूनिट कितने मिनट में सर, ये तो 48 यूनिट भर दिया होगा पाइप ए ने। पाइप ए ने 48 यूनिट पूरे 12 मिनट में भरा होगा, तो टोटल तो 72 है भाई। जो अगर मैं आपसे कहूं शेष कितना, तो कहेंगे सर 72 माइनस 48 यानी कि 24। ये 24 किसने भरा होगा सर, ये 24 बी ने भरा होगा। ये 24 किसने भरा होगा, ये 24 बी ने भरा होगा। भाई बी कहीं रास्ते में भाग गया। मैंने कहा शुरू से लेकर लास्ट तक कौन लगा रहा, आपने कहा सर ए लगा रहा, और उस ए ने 12 मिनट में 48 यूनिट भरा होगा अपने हिस्से का, अपना हिस्सा उसने 48 निकाल लिया, तो बचा कितना 24। ये 24 बी ने किया होगा। मुझे एक बात बता दो कि ये 24 यूनिट भरने में बी को कितना समय लगा होगा? बी की क्षमता है 3, सर इसको भरने में लगे होंगे इसको 8 मिनट, यानी कि बी को 8 मिनट बाद बंद कर दिया गया होगा। बी को 8 मिनट बाद बंद कर दिया गया होगा। बी ने अपने हिस्से का 24 यूनिट भरा और बंद हो गया। भाई 48 तो ए ने भरा है पूरे 12 मिनट में, तो बचा हुआ 24 बी ने भरा है 8 मिनट में, और 8 मिनट में 24 भरने के बाद उसको बंद कर दिया गया होगा। तो आंसर कितना आया? आंसर आया 8 मिनट, बिल्कुल सही जवाब। और ये बड़ा कॉन्सेप्चुअल सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, जल्दी से बताओ इस सवाल का आंसर क्या होगा, जल्दी से बताएंगे क्या होगा इस सवाल का answer. Speed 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 speed. 3 pipe A B C एक टंकी को 4 घंटे में भरते हैं। टंकी पाइप बी की तुलना में सी जो है वो दुगनी तेजी से भरता है, और पाइप ए की तुलना में बी तिगुनी तेजी से भरता है। भाई ये इनकी क्षमता के बारे में बोला इसने, एफिशिएंसी के बारे में, टाइम एंड वर्क समय कार्य में नहीं किए हमने ऐसे सवाल, सर किए तो हैं, तो बताओ जल्दी से। उसने कहा तीनों पाइप अगर मिल जाएं तो टंकी 4 घंटे में भर जाती है। कितने घंटे में? 4 घंटे में। अगली लाइन में उसने उनकी एफिशिएंसी के बारे में बोला, उनकी क्षमता के बारे में बोला, ठीक है। तो आप मुझे बताओ एबीसी की क्षमता के बारे में बोला, तो उसने कहा जो पाइप बी की तुलना में सी पाइप दोगुनी तेजी से भरता है।
बी की तुलना में सी जो है ना वो दोगुनी तेजी से भरता है। अगर मैं कहूं बी और सी का अनुपात, तो बी की तुलना में सी दोगुनी तेजी से, यानी कि बी अगर एक क्षमता है तो सी की भाई दो हो जाएगी। बॉक्स में बंद कर दो, रेशियो और प्रोपोर्शन पढ़ा बहुत अच्छे से आपने। उसने कहा सी दोगुनी तेजी से बढ़ता है और पाइप ए की तुलना में बी 3 गुना तेज, तो ए की तुलना में, तो अगर मैं आपसे कहूं ए और बी, तो आप कहेंगे अगर ए की क्षमता 1 यूनिट है तो जो बी है ना वो 3 गुना तेजी से भरता है, तो बी की क्षमता हो जाएगी 3। भैया इन दोनों को जोड़ दो, वेल्डिंग कर दो इन दोनों की, जैसा आपका मन करे वैसे वेल्डिंग कर दो। भाई जो दोनों में कॉमन है बी, देखो रेशियो प्रोपोर्शन में गुरु बन गए हो अब आप, दो अनुपात को जोड़ना आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। अब तो यहां पर आपने देखा सर दोनों में जो कॉमन है ना वो बी है, तो भैया इसका मान भी बराबर करो। ये अगर 1 है तो यहां 3 से गुणा करेंगे, कितना आएगा 3:6। अब बी दोनों में समान हो गया तो ए बी सी का अनुपात आप बता सकते हो कैसे, ए का मान 1, बी का मान 3 और सी का मान 6। ये बनी बात क्षमता की। एफिशिएंसी का रेशियो आ गया। एफिशिएंसी का रेशियो आते ही तुरंत मैं निकालता हूं कि टोटल वर्क, कुल कार्य कितना है। तो आप कहेंगे पहली लाइन में कि ए बी सी मिलकर 4 घंटे में उस टंकी को भर रहे हैं, तो उनका 1 घंटे का काम 6 और 3 9 और 1 10 यूनिट है। और मेरे सैनिक भाई वो उसको अगर 4 घंटे में भर रहे हैं तो टोटल काम हो जाएगा 40। कितना होगा? 40 होगा टोटल काम। सवाल ने कहा क्या अकेला पाइप ए कितने समय में भरेगा? भैया पाइप ए की जो क्षमता है वो तो 1 यूनिट है, 40 यूनिट भराना है, तो 40/1 यानी कि 40 घंटे में वो उसको भर देगा। ऑप्शन नंबर बी लगाएंगे और खुश होकर आगे बढ़ जाएंगे, है ना। कितने सिंसियर बच्चे हैं, सारे के सारे आंसर दे रहे हैं, बहुत अच्छे, अच्छा लगा देखकर। नेक्स्ट क्वेश्चन को भी ऐसे ही कॉन्फिडेंस के साथ मुझे सवाल का आंसर बताएंगे जल्दी से। कल मैं आपको जो सवाल कराऊंगा ना पाइप टंकी के, वो होंगे इस तरह के कि एका एक बारी से उनको खोला गया, पहले पाइप ए को, फिर बी को, खाली करने वाले पाइप को भी खोला गया। तो पाइप टंकी में इस तरह के सवाल अक्सर आते हैं और बहुत परेशान करते हैं कि एक खाली करने वाला है, एक भरने वाला। पहले भरने वाले को चलाएगा 1 घंटे, फिर खाली करने वाले को, फिर भरने वाले को। तो इस तरह से टंकी कितने मिनट में भरेगी। तो इस तरह का सवाल बड़ा परेशान करता है और कल से आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा। यहां पर टाइम एंड वर्क में वो कॉन्सेप्ट अलग है, पाइप टंकी में वो कॉन्सेप्ट अलग बनता है। टाइम एंड वर्क में तो हम टोटल काम के पास जाते थे गुणा करके, लेकिन इसमें एक चीज गौर करने वाली होगी जो कल मैं आपको बताऊंगा उस तरह के सवालों में, है ना। इसको करेंगे पहले। उसने कहा पाइप ए और बी एक टंकी को 16-24 घंटे में भर सकते हैं, बहुत अच्छी बात है भाई, जबकि पाइप सी भरी टंकी को 40 घंटे में खाली कर देगा। वाह, तीनों पाइप एक साथ खोले गए, लेकिन 10 घंटे बाद ए को बंद कर दिया गया, तो टंकी का शेष भाग कितने घंटे बाद भरेगा? शेष भाग की बात करिए, टोटल की नहीं, जो रिमेनिंग पार्ट है। देखेंगे, उसने कहा पाइप ए और बी किसी टंकी को क्रमशः, ए और बी, ए कितने घंटे में? 16 में, बी कितने में? 24 में। लेकिन जो सी है ना वो भरी टंकी को 40 घंटे में खाली कर रहा है। बच्चे खाली कर रहा है तो मैंने ऊपर माइनस का साइन लगा दिया ताकि मुझे पता रहे कि ये खाली करने वाला पाइप है, और वो सी उसे 40 घंटे में खाली कर देगा। भाई यहां पर मुझे एलसीएम बता दो जल्दी से कितना होगा। एलसीएम हो जाएगा आपका इसका 16 और 24 का कितना होता है भाई? 40 दूनी 80, 80 तो इसका हो जाएगा, 16 पंजे 80, 40 दूनी 80, और 80 और 24 का कितना होता है? 8 से काटेंगे तो 8 धाम 80 और 8 तिया 24, 10 तिया 30, 3 अट्ठे 24, 240। एलसीएम कितना हो गया भाई? 240 एलसीएम हो गया। कितना हो गया? 240 एलसीएम है। तो इनकी एफिशिएंसी, इनकी रेस्पेक्टिव क्षमता भी निकालो। 240 बटे 16, 16 कम 16, 16 पंजे 80, 24 धाम और 40 से 6, ये इनकी क्षमता है। और 6 माइनस में होगा क्योंकि ये खाली करने वाला पाइप है, ये माइनस में होगा क्योंकि ये खाली करने वाला पाइप है। आगे चलते हैं। उसने कहा तीनों पाइपों को एक साथ खोला गया, तीनों पाइपों को एक साथ खोला गया और 10 घंटे बाद ए को बंद किया गया। मेरा आपसे सवाल है, जब पाइप ए को 10 घंटे बाद बंद किया गया, क्या 10 घंटे तक तीनों पाइप एक साथ चले होंगे? हाँ सर, एक साथ चले होंगे। तो उन 10 घंटों में उन तीनों पाइपों ने कितना पानी भर दिया होगा अपनी अपनी क्षमता के अनुसार? तो भाई एक घंटे की अगर मैं बात करता हूं तो ये 15 लीटर भरता है, उसी घंटे में ये 10 लीटर भरता है, लेकिन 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 ये सी पाइप ना 6 लीटर खाली भी करेगा उसी घंटे में। जिस घंटे में इसने 15 लीटर भरा, इसने 10 भरा, उसी घंटे में सैनिक भाई इसने 6 लीटर खाली किया होगा। तो ओवरऑल एक घंटे का काम कितना है? 15 और 10 25 माइनस 6, यानी कि 19 लीटर पानी वो एक घंटे में भर रहे होंगे। बात सही है। अब उन्होंने 10 घंटे बाद ए को बंद किया है, तो क्या 10 घंटे तक ये 19 की क्षमता से काम हुआ होगा? तो 10 घंटे में कितना काम हो गया? आप कहेंगे सर 190। कितना? 190। अब ए को कर दिया बंद, अब ए को कर दिया बंद, और अगर ए को बंद कर दिया तो भाई शेष काम कितना है? शेष काम है, आप कहेंगे सर 240 में से 190 घटाएंगे, सर शेष काम है 50 यूनिट। मेरा सवाल आपसे है, इस 50 यूनिट को कौन करेगा? इस 50 यूनिट काम को ए को तो कर दिया बंद, अब काम केवल ये करेंगे दोनों मिलकर।
कौन? बी और सी, यानी कि बी 10 लीटर एक घंटे में भरेगा और उसी घंटे में सी 6 गायब कर देगा, तो भाई 4 लीटर भरा जाएगा। वास्तव में तो बी और सी जब मिलेंगे तो भाई ये 10 लीटर भरेगा और ये 6 लीटर खाली कर देगा, तो 4 ही भरा गया। तो भाई 50 लीटर भरना है बचा हुआ शेष काम, और 4 के हिसाब से आएगा 12.5 घंटे। कितना आएगा? 12.5 घंटे। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। सभी का आंसर इतना करेक्ट, इतना सही कैसे हो सकते हो आप, इतना सही कैसे हो सकते हो? कितना आंसर होगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब होगा। गुड। नेक्स्ट चलते हैं, सवाल को देखेंगे और जल्दी से उड़ाकर फेंक दो एक तरफ, एक तरफ इस सवाल को उठाकर फेंक दो भाई। जिस तरह से तुम सैनिक हो ना, मजबूत होने चाहिए। सवाल को उठाकर ऐसे फेंक दोगे, सवाल ये तो कर दिया मैंने, तो जल्दी से आंसर बताओ। उसने कहा पाइप ए बी सी किसी टंकी को क्रम रेस्पेक्टिवली 15, 30 और 40 घंटों में भर सकते हैं। एक ही दिन पाइप ए बी सी को क्रमशः सुबह 6, 8 और 10 बजे खोला जाता है, तो टंकी कितने बजे भर जाएगी? इस सवाल में एक पैटर्न है जो आपको फॉलो करना है और आप पहले पढ़ो, आप इस सवाल को पढ़ो और जल्दी से आंसर बताना। तो आप कहेंगे कि पाइप ए बी सी किसी टंकी को 15, 30 और 40 घंटों में भर सकते हैं। पहले टोटल काम और उनकी क्षमता निकाल लो, बाकी बात बाद में करेंगे। तो भाई ए 15 घंटे में और बी 30 घंटे में, सी 40 घंटे में, तो एलसीएम कितना हो गया? 120 होगा कि नहीं? एलसीएम हो जाएगा 120। तो आप कहेंगे सर 15 अट्ठे 120, 3 चौके 12 और 4 तिया 12, ये इनकी एफिशिएंसी, ये इनकी क्षमता आ गई, इनकी एफिशिएंसी आ गई। अब सवाल को थोड़ा सा आगे पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि कहना क्या चाह रहा है। देखना सामने, उसने कहा एक ही दिन सेम डे में ए बी सी को क्रमशः सुबह 6 बजे, 8 बजे, 10 बजे खोला गया, यानी कि pipe A, pipe B, pipe C, इसको तो 6 बजे खोला गया, इसको 8 बजे खोला गया और बच्चे इसको 10 बजे खोला गया। आप मुझे एक बात बताओ, सबसे लास्ट में किसको खोला गया है? मेरा सवाल आपसे है कि सबसे लास्ट में किसको खोला गया? सर ये कोई सवाल थोड़ी है, सबसे लास्ट में तो सी को खोला गया 10 बजे। मेरा सवाल तो अब है आपसे कि जब सबसे लास्ट वाला पाइप खोला गया तब तक पाइप ए कितने घंटे चला होगा? पाइप ए 10 बजे तक कितने घंटे चला होगा? सर 2 घंटे चला होगा। जब तक सी तीसरे पाइप को खोला गया, जब तक तीसरे पाइप को खोला गया तब तक पाइप ए कितने घंटे चला गया? 4 घंटे, सॉरी कितने घंटे? आप कहेंगे सर 4 घंटे चला है। कितने घंटे? 4 घंटे चला है। सेम बात बी के लिए बता दो कि जब तक सी को खोला गया बी कितने घंटे चल गया? 8 और 2 10, बच्चे बी चल गया 2 घंटे।
जो सबसे लास्ट में खुलता है ना, जो सबसे लास्ट में खुलता है उस तक टाइम चलाना है। तो सबसे पहले पाइप ए खुला 6 बजे, अकेला चल रहा होगा अकेला। फिर पाइप बी को 8 बजे, ये अब दोनों मिलके चलेंगे। फिर पाइप सी को खोला 10 बजे, तब जाकर तीनों पाइप खुलेंगे। मेरा सवाल है जब तक तीनों पाइप खोले गए तो पाइप ए कितने घंटे चला? 4 घंटे, 6 से 10। पाइप बी 8 से 10, 2 घंटे चला। तो इनका रेस्पेक्टिव काम निकाल लो भाई। ए का, पाइप ए का 4 घंटे का काम कितना है? 4 गुणा 8 कितना होगा? 32 लीटर इसने भर दिया होगा। कितना बच्चे? इसने 32 यूनिट भर दिया होगा। बी का निकालेंगे तो भाई बी तो 2 घंटे चला है और 1 घंटे में 4, तो ये 8 घंटे यूनिट भर देगा, 8 यूनिट भर देगा। तो अब बज चुके हैं 10। तो 10 बजे तक मैं आपसे कहता हूं 10 बजे तक कितना पानी भर गया? 10 बजे तक कितना पानी भर गया? आप कहेंगे सर 40 यूनिट भर चुका है। 10 बजे तक जब तक पाइप सी को खोला गया, जब तक पानी कितना भर गया? आप कहेंगे सर ए ने 32 यूनिट भर दिया 10 बजे तक और बी ने भर दिया 8 यूनिट 10 बजे तक, तो टोटल 10 बजे तक 40 यूनिट पानी भरा गया है। मैं कह रहा हूं शेष कितना बचा, रिमेनिंग कितना बचा? आप कहेंगे सर 120 टोटल है, 40 इन्होंने 10 बजे तक भर दिया, तो सर बचेगा 80 यूनिट। इस 80 यूनिट को तो तीनों मिलकर भरेंगे ABC 10 बजे के बाद। तो 80 यूनिट को कितनी देर में भर देंगे भाई? क्षमता कितनी है? 8 4 12, 12 और 3 15, इतने घंटे में भर देंगे। 5 तिया 15 और 16 पंजे 80, कितना होगा? 3 पंजे 15, 5 घंटे और 1/3 घंटे, 60 से गुणा करेंगे मिनट निकाल लेंगे 20 मिनट, यानी कि 5 घंटे और 20 मिनट। कितना बच्चे? 5 घंटे 20 मिनट में भर देंगे इस पाइप को 10 बजे के बाद। 10 बजे के बाद वो इसे 5 घंटे 20 मिनट में भर देंगे। तो 10 बजे के बाद 5 घंटे 20 मिनट का मतलब है 3:20। भाई 10 बजे के बाद 5 घंटे कितना? 3 बज गए और 20 मिनट ऊपर, यानी कि 3:20 पर वो उसे भर देंगे। ठीक है, मैं रिपीट करता हूं सवाल को देखना। सवाल में सबसे पहले यहां तक तो कोई दिक्कत ही नहीं है आपको, टोटल काम तक कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहां पे आई है? यहां से दिक्कत, कंफ्यूजन स्टार्ट हुआ होगा, देखना सामने। मुझे एक बात बताओ, पाइप ए को 6 बजे खोला गया, पाइप बी को 8 बजे खोला गया, पाइप सी को 10 बजे खोला गया। मैं कहता हूं सबसे लास्ट कौन खोला गया? आप कहेंगे सी। तो पाइप सी के खुलने तक पाइप ए कितने घंटे चला है? 4 घंटे। पाइप ए ने 4 घंटे अकेले पानी भरा होगा। पाइप सी के 10 बजे तक खुलने तक पाइप बी 2 घंटे चला है। तो पाइप ए ने 4 घंटे में कितना पानी भर दिया? 32। पाइप बी ने 2 घंटे में कितना भर दिया? 8। तो अब 10 बजे तक इन दोनों ने मिलकर 40 भर दिया, तो शेष कितना बचा भाई? 120 माइनस 40 यानी कि 80।
अब इस शेष को तो तीनों पाइप मिलकर भरेंगे, सी भी चल चुका है, अब 10 बज चुके हैं, तो 80 को भरने में लगेंगे 80/15, भाई क्षमता तीनों की 15, तो 16/3 घंटे। डिवाइड करेंगे 3 पंजे 15 और 1/3, 60 से गुणा करेंगे मिनट निकालने के लिए, तो 3 20 60, यानी कि 5 घंटे 20 मिनट। तो 10 बजे के बाद यानी कि 3:20 पर ये उस पाइप को भर देंगे, टंकी को भर देंगे। ओके, चलिए अगला सवाल आपसे इसी के ऊपर है, तो जल्दी से बता दो, सेम सवाल है, दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ जल्दी से। कैसे सर जी एलसीएम लेना सिखा दो। बच्चे एक काम करो, जो मैंने आपको क्लास कराई है ना एलसीएम की, उन्हें मत करो आप जहां से भी हो ट्रेन पकड़ो और मेरे पास आ जाओ। मेरे भाई मेरे प्यारे, बैठा कर समझाऊंगा एलसीएम कैसे निकालते हैं, क्योंकि वीडियो तो तुम देख नहीं सकते हो, है ना, पुरानी वीडियो हो गई, कई करोड़ साल पुरानी हो गई। मेरे पास आ जाओ, खाएंगे पिएंगे ऐश करेंगे, फिर तुम्हें एलसीएम निकालना सिखाऊंगा मैं। कम से कम 1.5-2 महीने में तुम्हें एलसीएम निकालना सिखाऊंगा, फिर तुम्हारा टिकट कराऊंगा, कुछ खिला पिलाकर तुम्हारे लिए पराठे बनाकर तुम्हारे बैग में रखूंगा, फिर तुम्हें विदा करूंगा यहाँ से। 150 रुपये भेंट के भी दे दूंगा तुम्हें। एलसीएम निकालना ऐसे सीख सकते हो, आ जाओ तो, है ना। ऐसी बातें कर रहे हो यार, बोला एलसीएम निकालना, भाई मैंने वीडियो बनाई है एलसीएम निकालने की, अनुलोम विलोम करना पड़ेगा मुझे। उसने कहा पाइप ए बी सी एक टंकी को 30 40 60 में भर सकते हैं। करो इस सवाल को जल्दी से, आंसर क्या होगा? 5 आवर कैसे आए बच्चे? वो 16/3 घंटे था, 16/3 घंटे, इस 16/3 घंटे को बदलो कैसे भाई? 3 का पहाड़ा पड़ेंगे, 3 पंजे 15, 5 सही 1/3 घंटे, ऐसे लिख सकते हो, या अलग अलग कर दो, 5 घंटे अलग कर दो, 1/3 घंटे अलग कर दो। 5 घंटे तो हो गए, 1/3 घंटे को मिनट में बदलोगे तो 1/3 गुणा 60 से गुणा कर देंगे, इतना मिनट हो जाएगा। तो 3 से जाएगा 20, यानी कि 5 घंटे और 20 मिनट। कितना? 5 घंटे और 20 मिनट, इस तरीके से आया वो। इतना डिटेल में समझा दिया अब तो मैंने आपको। करो सवाल को जल्दी से। पाइप ए बी सी क्रम से 30 40 60 में भर सकते हैं, तो पाइप ए 30 घंटे में, पाइप बी 40 घंटे में और पाइप सी 60 घंटे में भर सकता है। एलसीएम आ गया 120। इसकी क्षमता है 4, इसकी क्षमता है 3, इसकी क्षमता है 2। 4 3 2 एफिशिएंसी आ गई सर, बिल्कुल आ गई। सवाल को पढ़ो। इन तीनों पाइपों को एक ही दिन सुबह 7 बजे, 8 बजे, 10 बजे चालू किया गया, यानी कि पाइप ए को, पाइप बी को, पाइप सी को ये 7 बजे खोला गया, ये 8 बजे खोला गया और ये 10 बजे खोला गया। तो मैं कहता हूं जब तक सबसे लास्ट वाला पाइप खोला गया है तब तक पहले वाला पाइप कितने घंटे चल गया? क्या बच्चे इसने 3 घंटे चल गया है 7 से 10 तक पाइप ए। पाइप बी कितने घंटे चल गया? सर ये 2 घंटे चला है। भाई इसने 3 घंटे तक भरा होगा पानी, इसने 2 घंटे तक भरा होगा। तो अब मैं आपसे पूछता हूं पाइप ए ने 3 घंटे में कितना भर दिया? तो आप कहेंगे सर 4 गुणा 3 यानी कि इसने 12। मैं आपसे कहता हूं 10 बजे तक पाइप बी ने कितना भर दिया? तो आप कहेंगे 2 घंटे में इसकी क्षमता है 3, इसने 6 भर दिया। तो अब मुझे बताओ 10 बजे तक, कितने बजे तक? 10 बजे तक टोटल कितना पानी भर गया है? 18। 10 बजे तक टोटल 18 यूनिट पानी भर गया। शेष कितना बचा? रिमेनिंग कितना बचा? शेष कितना बचा? आप कहेंगे 120 में से 18 घटा दो सर, शेष बचेगा कितना? 102। शेष कितना बचेगा? 102। ये 102 कौन भरेगा? ये 102 कौन भरेगा? अब तीनों भैया 10 बज चुके हैं और तीनों पाइप चल गए, तो 4 3 7 और 2 9, यानी कि 102 को 9 से डिवाइड कर दो। 102 को 9 से डिवाइड कर दो, इतने घंटे बाद 10 बजे के इतने घंटे बाद वो पाइप भर जाएगा। 10 बजे के इतने घंटे बाद वो पाइप भर जाएगा। तो आप कहेंगे कितने घंटे बाद? तो भैया डिवाइड करेंगे, 3 3 9 और 3 3 9, 3 चौके 12, तो कितना आएगा? 3 से काटेंगे, 3 एकम 3, 3 एकम 3, 11 तिया 33 और प्लस 1/3। इसको मिनट में बदलेंगे तो 60 से गुणा करेंगे 20, यानी कि 11 घंटे और 20 मिनट। 11 घंटे 20 मिनट बाद वो क्या कहते हैं टंकी भरेगी। 11 घंटे 20 मिनट बाद, 11 घंटे 20 मिनट बाद वो टंकी भरेगी। तो आप मुझे बताइए 10 बजे, सुबह 10 बजे के 11 बजे 11 घंटे ऐड करेंगे। सुबह 10 बजे में अगर मैं 11 घंटे ऐड कर दूं तो रात के 9 बजेंगे। भाई अगर मैं 12 घंटे ऐड करता हूं, सुबह 10 बजे में अगर मैं 12 घंटे ऐड करता हूं तो रात के 10 बज जाएंगे। 12 घंटे का गैप यही होता है, नॉर्मल सी बात है, सिखाने की कोई जरूरत नहीं होनी चाहिए। सुबह 10 बजे के 12 घंटे बाद रात के 10 बज गए, लेकिन मुझे 9 घंटे ऐड, 11 घंटे ऐड करने हैं तो 9 बजे और 20 मिनट और, यानी कि 9:20 PM, रात की 9:20, रात के 9:20 पर वो पाइप भर जाएगा। रात के 9:20 पर वो पाइप भर जाएगा। और बड़ी खुशी की बात है कि सभी का आंसर बिल्कुल सही आया है, सभी का आंसर ठीक है। चलो ये सवाल करो जल्दी से, सवालों करेंगे और फिर ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, एक दो क्वेश्चन और है, बाकी तो एक दो वो हैं जो कल में मुझे शुरुआत करना है। ये सवाल करिए जल्दी से, आंसर बताएंगे इसका क्या होगा, जल्दी से बता दो, आंसर बताएंगे इसका जल्दी से क्या होगा।
देखो उसने कहा पाइप ए और बी एक टंकी को क्रमशः 16-24 घंटे में भर सकते हैं, पाइप सी उसे 40 घंटे में खाली कर सकता है। तीनों पाइपों को खोला गया, 10 घंटे बाद सी को बंद कर दिया। जो खाली करने वाला पाइप है ना उसको बंद कर दिया 10 घंटे बाद। इस तरह का सवाल किया है हमने अभी थोड़ी देर पहले। तो पाइप ए, जल्दी से बताओ आंसर, पाइप ए 16 घंटे, पाइप बी कितने घंटे 24 घंटे, और पाइप सी तो बच्चे खाली करने वाला है, ये इसे 40 घंटे में खाली करेगा। तो एलसीएम कितना आ गया? एलसीएम आ गया 240, यही है ना। तो 16 एकम 16, 16 पंजे 80, 24 10 और 4 4 6, कितना आ गया 15 10 और 6। ये इनकी क्षमता, इनकी एफिशिएंसी का रेशियो है। सर बात तो सही है। आगे उसने कहा कि 10 घंटे बाद सी को बंद किया गया है, तो क्या 10 घंटे तक तीनों एक साथ चले होंगे? हाँ सर बिल्कुल चले होंगे। तो एक घंटे में ये 15 यूनिट भरेगा, ये 10 भरेगा, लेकिन मेरे प्यारे भाई ये 6 यूनिट खाली भी तो करेगा। तो 15 और 10 25 में से 6 गए 19, कितना? 19 यूनिट एक घंटे में भरा जाएगा। तो 10 घंटे में कितना भरा जाएगा? रिपीटेड क्वेश्चन नहीं है, उसमें ए को बंद किया था, इसमें सी को किया है। 10 घंटे में कितना भरा जाएगा? आप कहेंगे 19 गुणा 10 यानी कि 190 भर जाएगा 10 घंटे में। तो रिमेनिंग शेष कितना बचा? आप कहेंगे सर 240 में से 190 घटा दो, सर बचेगा 50 यूनिट। लेकिन हुआ क्या, अब 10 घंटे बाद क्या किया, सी को बंद कर दिया, और सी को बंद कर दिया तो हटा दो भाई सी को, सी की कोई जरूरत ही नहीं है अब। अब जो शेष 50 यूनिट है ना, इसको भरेंगे ए और बी। कौन? ए और बी। तो भाई ए और बी की क्षमता कितनी है? 15 और 10 25। भाई ए और बी की क्षमता कितनी है? 25। और 50 यूनिट को भरने में कितना समय लगाएंगे? 50 यूनिट को भरने में तो भाई 2 घंटे लगाएंगे। तो शेष भाग को भरने में कितना समय लगा? 2 घंटे। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है। सी को बंद किया है, पहला ऐसा ही क्वेश्चन था, उसमें ए को बंद किया था, उसमें ए को बंद किया था, इसमें सी को बंद किया है। ठीक है, तो सवाल तो क्रिस्टल क्लियर आपको हो ही गया। ये सवाल करो, ये सवाल बताएंगे जल्दी से, क्या आंसर होगा इसका? सभी लोग आंसर बताएंगे इसका। और ये लास्ट सवाल है, एक सवाल फिर मैं होमवर्क दूंगा आपको, ठीक है, एक सवाल होमवर्क दूंगा आपको, या इसी को ही होमवर्क करते हैं, ठीक है, कल इसी को ही होमवर्क करते हैं। इसे मुझे आप बताना कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में आंसर बताना इसका।
कमेंट बॉक्स में बच्चे आंसर बताना इसका, और थोड़ा सोच समझ के करना, सवाल रिस्की है, ये चोट पहुंचा सकता है आपको। तो एक बार अगर क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना, और कैसी रही क्लास मुझे बताना। बाकी मिलते हैं कल एक बहुत गजब गजब सवाल, पाइप एंड टंकी में जितने भी अच्छे सवाल बन सकते हैं ना, कल मैं उनको लेकर आऊंगा, ठीक है। तो कल की क्लास pipe and cistern की बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए thank you, bye bye, जय हिंद।